मुंबई में जितनी हाई प्रोफाइल केसेस हुई, जुरिस्डिक्शन किसका भी रहे, कोई भी जुरिस्डिक्शन रहा तब भी वो केस CIU के पास आती थी। किसी भी रीजन का जुरिस्डिक्शन रहे तब भी केस CIU के पास आती थी। अभी ये भी केस ये CIU के पास आने का कोई कारण नहीं थी, वो रीजन के पास जानी चाहिए थी। लेकिन सारी केसेस, और विशेष रूप से फिर वो, अ, बादशाह रैपर वाली केस हो, चाहे रितिक रोशन वाली केस हो, ऐसे सारी केसेस ये CIU यूनिट को ही दी जाती थी। और इनका कद ये सीपी के बाद अगर किसी का कद मुंबई पुलिस में था तो SachinWaze का था, क्योंकि सीएम के ब्रीफिंग के समय भी वो नजर आते थे, गृह मंत्री के समय भी वो नजर आते थे, और शिवसेना के कुछ मंत्री हैं उनके साथ भी वो नजर आते थे। तो एक बड़ा कद उनको वहां दिया गया। और हमको तो ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से रखता है कि एक प्रकार से वहां CIU के प्रमुख के रूप में नहीं, वसूली अधिकारी के रूप में उनको बैठाया गया और बड़े पैमाने पर मुंबई में डांस बार चलाने को खुली छूट और सबके इंचार्ज ये।